दुनिया में कई ऐसी जगहें हैं जो डरावनी होने की वजह से काफ़ी मशहूर है। अगर इन जगहों पर जाने की बात हो तो हर कोई डरने लगता है। वहीं कई जगह ऐसी भी हैं जहां लोग दिन के समय में तो चले जाते हैं, लेकिन शाम होने के बाद कोई नहीं जाता है। डरावनी जगहों को लेकर लोगों के दिमाग में कई तरह की धारणाएं भी उत्पन्न होती है, लेकिन हर डरावनी जगह के पीछे एक कहानी तो ज़रूर छिपी होती है। आज हम आपको दुनिया की पांच डरावनी जगहों के बारे में बताएंगे, तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। पहला, कनाडा का the Banff spring hotel. कनाडा के इस होटल को भूतिया किस्सों और रहस्यमय घटनाओं का एक बड़ा घर माना जाता है। स्थानीय लोगों का कहना है कि आठ सौ तिहत्तर कमरे वाला ये होटल में एक पूरे परिवार की हत्या कर दी गई थी। लोग ये भी बताते हैं कि इस होटल में एक आदमी लोगों के कमरे में घंटी बजाता है और फिर गायब हो जाता है। वैसे ये भूतिया होटल देखने में काफ़ी खूबसूरत है। दूसरा, पोलैंड का क्रुक्ड forest. क्रुक्ड forest लगभग 90 डिग्री पर झुका हुआ प्रतीत होता है। लकड़ियों के असामान्य दिखने की वजह से यह जंगल हमेशा चर्चा में रहता है। इस जंगल की लकड़ियां और पेड़ टेढ़े मेढ़े मुड़े प्रतीत होते हैं। इस जंगल की लकड़ियां अजीब तरह से टेढ़े दिखाई देते हैं। कई लोग इस जंगल को भूतिया जंगल भी मानते हैं। तीसरा, कोलकाता का RIGHT building. दोस्तों, कोलकाता स्थित इस पुरानी बिल्डिंग में प्रशासनिक कर्मचारी काम करते रहते हैं, लेकिन शाम होने के बाद इस बिल्डिंग में कोई नहीं ठहरता है। इतना ही नहीं, इस इस बिल्डिंग के कई कमरे आज भी खाली पड़े हुए हैं। चौथा, भारत का भानगढ़ किला। दोस्तों, राजस्थान के अलवर जिले में स्थित भानगढ़ किले में घूमने के लिए तो हजारों सैलानी आते हैं, लेकिन रात होने के पहले ही सभी लोग चले जाते हैं। इस किले को लेकर लोगों के बीच कई तरह की धारणाएं भी है। आसपास के लोग कहते हैं कि रात के समय किले से पायलों और घुंघरू की आवाज़ सुनाई देती है। भानगढ़ किले को लेकर कई तरह की भूतिया कहानियां प्रचलित है।
पांचवा, एरिया 51 यूनाइटेड स्टेट। नवेदन रेगिस्तान के बीच स्थित एरिया 51 में संयुक्त राज्य सरकार के शीर्ष रहस्यों के लिए जाना जाता है, क्योंकि इसे 50 के दशक में पुनर्जागरण और जासूसी विमानों को विकसित करने के लिए शुरू किया गया था और यहाँ आज तक कोई नहीं जाता है। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर बताएं।